तो ऑल राइट गाइज यार, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि माइनक्राफ्ट के पॉकेट एडिशन के अंदर आप लोगों को एक प्रॉब्लम शो होता है कि आपकी फाइल्स ZArchiver के अंदर दिखाई नहीं देती है, बिल्कुल भी आपको शो नहीं होती है। बस एक फाइल नाम का फोल्डर शो होता है बस, उसके अलावा कुछ भी शो नहीं होता है। तो मैं आपको आज की वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि आप उस फोल्डर को किस तरीके से ढूंढ सकते हो जहाँ पर माइनक्राफ्ट की सारी फाइल्स होती है। जो आप पैक डाउनलोड करते हो, कोई भी एक्सटर्नल पैक डाउनलोड करते हो अपने माइनक्राफ्ट के अंदर डाउन सेव करने के लिए ताकि आप उसका मज़ा ले सकें, तो वो आपको शो नहीं होता है। उसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ, बट उससे पहले दिखा देता हूँ मेरा भी यहाँ पर सेम प्रॉब्लम है और मैं आपको लाइव प्रूफ कर कर दिखाऊंगा कि मेरा प्रॉब्लम मैंने किस तरीके से सॉल्व किया। अगर वीडियो देखने के बाद आपका प्रॉब्लम भी सॉल्व होता है तो वीडियो आपका प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद वापस आना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो एंड्रॉइड में मैं जाता हूँ और डाटा में जाता हूँ और यहाँ पर सेम प्रॉब्लम मुझे शो हो रहा है कि देख सकते हो यहाँ पर मैं सेम प्रॉब्लम आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर मेरा भी ना फाइल्स शो नहीं हो रहा है, एक भी फाइल शो नहीं हो रहा है। आप लोगों को लाइव प्रूफ कर कर दिखाऊंगा। ये है माइनक्राफ्ट की फाइल, देख सकते हो यहाँ पर माइनक्राफ्ट की फाइल है। तो इसको मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पर एक सिर्फ फाइल नाम का फोल्डर है, इसको भी ओपन करूँगा तो ये एम्प्टी है। अब इसका सोल्यूशन क्या है, काफ़ी लोगों ने आपको बताया कि माइनक्राफ्ट के अंदर जाओ और जो एक्सटर्नल पैक है उसको ओपन कर दो, तो ये सोल्यूशन भी राइट है। बट उससे पहले मैं आपको बता दूँ, ये सोल्यूशन से करने से पहले आप लोगों को चेक करना पड़ेगा कि आपकी फाइल्स यहाँ पर है या नहीं। अगर यहाँ पर सिर्फ फाइल नाम का फोल्डर है तो आपने किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से आपका गेम डाउनलोड किया। अब इसका सॉल्यूशन मैं आपको बता देता हूँ ये कहाँ पर मिलेगा आपको। तो आपको बस स्क्रॉल कर कर नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको एक गेम्स नाम का फोल्डर यहाँ पर दिखता है, ज-, ज-, सबके मोबाइल में होता है। यहाँ पर डाउनलोड के नीचे गेम्स नाम का फोल्डर होता है, तो गेम्स नाम के फोल्डर में आप जाओगे तो यहाँ पर आपको आपके माइनक्राफ्ट की फाइल दिखाई देंगे। बिहेवियर पैक, जितने भी पैक यहाँ पर है ना, रिसोर्सेज पैक, तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे माइनक्राफ्ट के फोल्डर देखने के लिए मिलने वाले हैं। अब ये कैसा है और क्यों आए, बस आपको माइनक्राफ्ट को ओपन करना है और जो फाइल्स होती है ना उसको एक्सटर्नल कर देना है। ये सारी चीज़ें तो आप लोगों को पता ही होंगी। इसको एक्सटर्नल करने के बाद आप लोगों की फाइल्स यहाँ पर शो होंगी। आप लोगों की फाइल माइनक्राफ्ट के अंदर शो नहीं होंगी, आप लोगों की फाइल्स गेम के अंदर शो होने वाले हैं, क्योंकि आप लोगों ने थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से गेम डाउनलोड किया, इस वजह से ये गेम्स में आपको इसकी फाइल शो होंगी। और यहाँ पर आप बिहेवियर पैक में कोई भी पैक डाउनलोड कर सकते हो, जैसा मैंने पिछली वीडियो में बेंटन की वीडियो बनाई थी तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर बिहेवियर पैक में बेंटन का पैक डाउनलोड किया था। और यहाँ पर आप कोई भी फाइल डाउनलोड करोगे ना तो आपका माइनक्राफ्ट में वो ओपन होंगी और 100% वर्किंग ट्रिक है। और सा-, ज-, किसी भी यूट्यूबर ने अभी तक आपको ये नहीं बताई, तो मैंने पहली बार बताई, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना और 10 के सब्सक्राइबर्स हमारे जल्दी से कंप्लीट कर दो। तब तक के लिए good bye, take care, see you soon.